उड़ी बाबा, हमने दाल को बनाया कुछ ऐसा कि लोग प्लेट क्या, कटोरी क्या, कुकर ही चाट गए। कैसा? ऐसा। तो हमने लिया palak, palak को किया कट, बिल्कुल महीन महीन कट, और ले लिया उसकी जान लहसुन और मिर्च। और मिर्च को लेकर हमने इसको किया, दाल को इसमें डाला है। दाल कौन सी है? हरी वाली उड़द है। नहीं समझ में आया? समझ जाओ। तो ये लिया हमने दाल, दाल को धोकर बिल्कुल कंप्लीट कर कर इसको हमने डाल दिया कुकर में झटपट से, झटपट से दाल को डालकर अब हम इसमें डाल देंगे इसका लपटवर। क्या चीज़ है ये? ये है हमारा palak. palak को डालकर इसको खूब बढ़िया सा बना लेंगे हम क्रंची क्रंची। फिर इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिएगा, नमक कम और ज़्यादा अपने इच्छा अनुसार डालिएगा। उसके बाद हम इसमें डाल देते हैं थोड़ा सा कलर, कलर देने के लिए डाल देंगे हल्दी, एक से डेढ़ चम्मच हमने डाल दी हल्दी। उसके बाद डाल दिया इसमें हमने ये है हमारी हींग। और हींग को डालने के बाद हम इसमें डाल देंगे क्या क्या क्या, इसमें डालेंगे पानी, जो है बहुत ज़रूरी, वरना पकेगी कैसी। तो ये डाल दिया पानी। पानी डालने के बाद हम इसका करेंगे मुंह को बंद। मुंह को बंद कैसे करेंगे? इसको लगा देंगे ढक्कन इसके मुंह पे और इसको कर देंगे बंद। वही सीटी कहाँ गई? सीटी लग गई, सीटी बन गई। सीटी को अब हम इसको पकाएंगे। पक गई दाल, कम से कम तीन चार सीटी इसको लग गई। लगने के बाद ये हमने खोला ढक्कन, इसको थोड़ा सा मथनी से इसको मथा और ये देखिए बिल्कुल से मथ देंगे इसको, खूब बढ़िया सा गाढ़ा गाढ़ा बना देंगे, दोनों को मिला देंगे खूब बढ़िया सा। ये देखिए मथ के बिल्कुल हो गया तैयार, बिल्कुल झन्नाटेदार दाल हमारी बनकर तैयार हो गई। कुछ समझ में आया? नहीं समझ में आया कौन सी दाल बनी है? फिर भी नहीं समझ में आ रही है तो कमेंट करके बताओ, नहीं समझ में आ रही है तो। चलिए ये ले लिया हमने ये अदरक लहसुन। अब इसमें हम डालेंगे तेल। तेल डालकर इसको क्या करेंगे, इसको ऐसे ही डाल देंगे? अरे नहीं बाबा, इसको हम थोड़ा सा पकाएंगे। तो चलिए चलाते हैं गैस। गैस जला के इसको रख दिया। अब इसको थोड़ा सा पका लेंगे, वरना के कच्चा कच्चा खाएंगे तो पेट में होने लगेगी कि गुड़ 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 गुड़। तो ये देखिए हमने इसको किया खूब बढ़िया सा पका लिया। अब पकाने के बाद इसमें डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। लाल मिर्च डालने के बाद थोड़ा सा तीखा तीखा, वाह वाह क्या बात है। फिर इसको हम इसी कुकर में डाल देंगे। चल हो जाए तैयार। ये देखिए डाल दिया, डाल कर चला दिया। चलाने के बाद हो गया मेरा दाल रेडी। समझ गए? नहीं समझे? ये बन गया सकपैता। अरे बुद्धू राम, ये बन गया। ये डाल दिया घी। घी डालने के बाद हो गया मेरा सकपैता चा, चावल तैयार। अब डाल लीजिए आप लोग हल्का सा चावल और खा लीजिए सकपैता चावल। और हमारी वीडियो को कर दीजिए लाइक शेयर। और नए हो तो किधर चले, नए हो तो चैनल को करते जाइए सब्सक्राइब। तो है ना हैरान करने वाली वीडियो। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक एंजॉय करिए सकपैता चावल। Bye bye, good bye, see you. मिलते हैं अगली वीडियो में।